Good afternoon everyone. तो आज की हमारी सेकंड वीडियो आ गई psychodynamic approach पे। इससे पहले में हमने ट्रेट एंड टाइप अप्रोच को कवर किया और अब हम psychodynamic approach को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसमें आ गया कि मैंने आपको जो एक शॉर्टकट फ्लो चार्ट बताया था वो ये रहा। पहले सबसे पहले आपको ये पूरे अच्छे से पता होना चाहिए कि psychodynamic approach किसने दिया और इसमें क्या क्या मेन चीज़ें हैं। जैसे कि डायनामिक एस्पेक्ट personality है जो, टोपोग्राफिकल एस्पेक्ट बिहेवियर है जो, और उनको आगे थ्री थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है। फिर इसमें defence mechanism है, कॉज ऑफ एंग्जाइटी है, स्टेजेस ऑफ personality development है। ओके, तो सबसे पहले हम बात करेंगे psychodynamic approach किसने दी है। ये sigmund freud ने दी थी। कब? 1856 से 1939 के बीच में। और इस अप्रोच के इस अप्रोच की हेल्प से हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं ह्यूमन बिहेवियर को एंड उसकी personality को। Okay, and it is also helpful for treating mental illness. First of all, Sigmund uh, Freud psychoanalytic theory of personality we discuss about. Now, Freud theory of personality is built on the premises that the mind is a topographical mind is a topographical aspect topographical aspect and dynamic in nature. Okay, the human mind has three main divisions, namely the conscious, preconscious and unconscious. Okay, these three level of human mind are continuously in a state of clash and compromise to give birth to one or the other type of behavioral characteristics, resulting in specific type of personality. To give birth to a specific type of personality, this human mind continuously are in a state of clash and compromise. Okay, so this is our three type of division: conscious, unconscious and semi-conscious. Unconscious तो इसको सेमी conscious पहले बोलते थे, फिर प्री conscious भी बोलते हैं इसको ही। okay, सबसे और ये तीनों क्या है? Always moving and inter related. ये तीनों पार्ट हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हैं ताकि कुछ नई personality को या कुछ नया टाइप देखने को मिले इस चीज़ के लिए। unconscious क्या आ गया? जो मेन फोकस था साइको एनालिसिस का वो क्या था? unconscious पे ही था। ये कम्युनिकेट करता है आउटसाइड वर्ल्ड के साथ, खुद की इनर सेल्फ के साथ, हमारे थॉट, स्पीच, पिक्चर, इन सब के थ्रू ये क्या करता है? कम्युनिकेट करता है आउटसाइड वर्ल्ड के साथ। subconscious क्या आ गया? जो कि हमारी रिसेंट मेमोरीज हैं, हम कैसे कंटिन्यू और continuously connect with the resources of, और ये हमें हेल्प करता है ताकि हम जो unconscious के रिसोर्स हैं उसके साथ कनेक्ट करें। कैसे, ये मैं आपको बताऊंगी। unconscious क्या आ गया, ये स्टोर हाउस आ गया। ये पहला conscious था, unconscious नहीं था। ये आ गया store house, store house of all memories, store house of all memories of past experience जितने हैं वो हमारे unconscious में होंगे। जो भी हमें ड्रीम्स वगैरह आते हैं वो भी किसकी हेल्प से आते हैं, unconscious की वजह से आते हैं। और ये हेल्प करता है हमारे बिलीफ्स को, हैबिट्स को और बिहेवियर को फॉर्म करने में। अब आ गया इसका मॉडल ऑफ माइंड। ये मॉडल ऑफ माइंड है। सबसे पहले ये जो ऊपर का हिस्सा है ये क्या है, conscious, और इसकी क्या है, लिमिटेड एस्पेक्ट है, ठीक है। फिर आ गया हमारा subconscious. इसमें क्या होती हैं, हमारी जो भी मेमोरीज होती हैं वो स्टोर होती हैं subconscious में। फिर आ गया unconscious, ये पार्ट, ये मेन फोकस था साइको एनालिसिस का, एनालिटिक थ्योरी का, ठीक है। अब जो subconscious है वो हेल्प करता है इन दोनों के बीच की कम्युनिकेशन में, और ये जो conscious है ये हमें आउटसाइड वर्ल्ड के साथ कनेक्ट रखता है। subconscious है जो कि हमारी थोड़ी बहुत मेमोरीज, जैसे कि आप एग्ज़ाम में आज पढ़ रहे हैं और कल आप वो मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उधर, तो वो कहाँ से है, subconscious से है। पर बड़ी बारी आपको लगता है कि जैसे कुछ ड्रीम्स वगैरह आते हैं, तो अब ऐसा नहीं है कि आपने वो चीज़ देखी नहीं हो तो वो आपके सपने में दिखेगी, ऐसा कभी नहीं होता है। तो जो आपका unconscious है उसमें ये ड्रीम्स वगैरह या पास्ट एक्सपीरियंस या कभी किसी चीज़ को आपको देख के लगता है कि हाँ ये सिचुएशन दोबारा से रिपीट हो रही है, तो वैसा हो चुका होता है, वो सब कहाँ unconscious में स्टोर रहता है। नेक्स्ट आ गया, हाँ, अब आ गया, ये था हमारा टोपोग्राफिकल एस्पेक्ट यानी कि बिहेवियर के बारे में। अब आ गया डायनामिक एस्पेक्ट आ गया, जिसमें क्या आ गया, id, ego, super ego. अब देखो जो कॉन्शियस है ये एक मॉडल है, ठीक है। ये ego इधर रहती है, super ego इन दोनों के बीच में बैलेंस करती है। id आ गया, हमारी जो id क्या है, unconscious है, हमारी वो डिज़ायर्स जो कि हम ऐसे शो नहीं कर सकते हैं, कुछ ऐसी होती हैं कि हमें खुद को भी नहीं पता होंगी। और जो ego है वो super ego और id के बीच में बैलेंस करेगा। सुपर जो हमारा super ego है वो किस पे, मोरालिटी प्रिंसिपल पे बेस है। जो ego है वो रियलिटी पे है, और वो जो id है ये किस पे है, प्लेजर पे, प्लेजर पे, ये रियलिटी पे, और जो super ego है ये मॉरलिटी पे।
ओके, अब आ गया id. Id के बारे में पढ़ेंगे अब हम। अब id क्या है, इधर से देखिए, मैंने बिल्कुल डिटेल में ये अपने नोट शेयर कर रही हूँ मैं आपसे। Id क्या है, एक raw savage and immoral basic stuff है of a man personality that is hidden in the deep layer of his unconscious mind. Id क्या है, आपके unconscious माइंड में, माइंड की डीप लेयर में हिडन है। ये रहा, देखो id कहाँ है, unconscious में है, ठीक है, ये रहा unconscious माइंड में है id. Id, हाँ, ठीक है। इसमें क्या है, हम इधर से पढ़ेंगे मेन। ये क्या होता है, रॉ इमोरल एंड सैवेज, मतलब इसमें कोई मॉरलिटी नहीं होती है, जो चाहिए तो जो चाहिए। जैसे कि एक छोटा बच्चा किसी चीज़ के लिए ज़िद करता है तो उसकी क्या होती है, id बड़े हाई लेवल की होती है। ये वर्क करता है प्लेजर प्रिंसिपल पे, जहाँ आपको खुशी मिलेगी वही काम करने हैं। जैसे कि अ, अगर आपको कुछ होमवर्क मिलता है और अगर आपका id ज़्यादा हाई है तो आप क्या करेंगे, वो होमवर्क नहीं करेंगे, क्योंकि आपको टीवी देखने में मज़ा आ रहा है। तो अपनी खुशी के लिए जो भी करना, बाकी सब चीज़ को इग्नोर करके वो क्या आ गया, आपका प्लेजर प्रिंसिपल आ गया। इसमें कोई वैल्यूज़ नहीं होती हैं, कोई लॉ को नहीं मानता है और बस अवॉइड करता है पी पेन को और बस सिर्फ प्लेजर चाहिए। Unaware of implication of action, और कोई अवेयरनेस नहीं होती है कि अगर हम ये काम नहीं करेंगे टाइम पे तो उसका क्या रिजल्ट आएगा। और अनअवेयर ऑफ रियलिटी, और रियलिटी को भी इग्नोर करता है। ये सब क्या है, id की करैक्टरिस्टिक्स हैं। ओके, नेक्स्ट आ गया ego. सेकंड आ गया ego. ये ये किस पे डिपेंड करता है, रियलिटी, रियलिटी प्रिंसिपल पे करता है। और ego वर्क टू बैलेंस, ये वर्क करता है ताकि id और super ego, super ego में बैलेंस बना रहे। Okay, it is rationalize that id instinctively and pleasure the drive and that benefit the individual. और ये क्या करता है, इस तरीके इंडिविजुअल को हेल्प करता है कि उसको लॉन्ग टर्म तक बेनिफिट मिले। ये हेल्प करता है सेपरेट करने में क्या रियल है और किस चीज़ को हम रियलिस्टिक तरीके अचीव कर सकते हैं। ये क्या आ गया, रियलिटी प्रिंसिपल पे वर्क करता है, बैलेंस करता है id and super, super ego के बीच में। सेपरेट what is real, जो रियल है उसको अनरियल से सेपरेट करने में हेल्प करता है। Benefit individual in long term, achieve the id drive in most realistic way. ये क्या है, ego की करैक्टरिस्टिक्स हैं। अब आ गया super ego. Super ego क्या है, अब उसके बाद आ गया, तो ये था हमारा थ्योरी थी जिसमें कि topographical aspect and dynamic aspect हमने पढ़े। अब नेक्स्ट आ गया हमारा क्या, psychosexual stages of development. इसको हम स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट में भी पढ़ सकते हैं, बट अगर आपको ऐसे देखना है तो आप देख लीजिए। ये मैं आपको शॉर्टकट पढ़ा देती हूँ ऐसे। फाइव स्टेजेस हैं, oral, anal, phallic, latency and genital. ये है बर्थ से वन ईयर, वन से three, three to six, six to puberty and puberty to death नहीं है, ये ऐसे आगे को। ओरल में क्या है, ego की डेवलपमेंट होती है और सुपर ईगो की होती है थ्री टू सिक्स ईयर्स के बीच में। इसमें इरोजीनियस जोन क्या है, माउथ। इसमें मेन सकिंग का और स्वालोइंग का ही है। इसमें इरोजीनियस जोन क्या है, बाउल एंड ब्लैडर कंट्रोल। इसको आप देख लीजिए। अब हम पढ़ेंगे इसके defence mechanism. Defence mechanism क्या आ गए, defence mechanism क्या होती हैं कि जब ऐसी कुछ सिचुएशन आ जाती है कि इंसान बड़ा स्ट्रेस्ड हो जाता है और एंग्जाइटी बढ़ जाती है, तो उस एंग्जाइटी को कम करने के लिए हम कुछ रीज़न देते हैं खुद को, ताकि हमें वो एंग्जाइटी ना हो। ठीक है, सबसे पहले आ गया हमारा रिप्रेशन। रिप्रेशन में क्या आ गया कि कुछ हम चीज़ें सोच के उस चीज़ को भुला देते हैं एंग्जाइटी को कम करने के लिए। ठीक है, और ये प्रोसेस क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है। और इसमें हम क्या करते हैं कि हम्म, इसमें क्या करते हैं, जो भी पेनफुल थॉट या फीलिंग होते हैं उनको हम कॉन्शियसनेस से दूर रखते हैं। और ये चीज़ें कहाँ से एक्सप्रेस होते हैं, ये मटेरियल किस तरीके बाहर आते हैं, फिर जैसे कि हमें वो चीज़ें ड्रीम में दिखती हैं, मीन्स कुछ बात करते करते वो हमारे टंग से स्लिप हो जाती हैं, ये लिखते लिखते हम उन चीज़ को ड्रॉ कर देते हैं या लिख देते हैं, जो चीज़ें हमने क्या की होती हैं, रिप्रेस की होती हैं। सेकंड आ गया हमारा रैशनलाइजेशन। ये रैशनलाइजेशन में क्या करते हैं हम कि आ, आ, खुद को एंग्जाइटी को कम करने के लिए हम क्या बोलते हैं कि हाँ, जैसे कि कुछ एक रैशनल रीज़न दे देते हैं खुद को कि जैसे कुछ होता है कि अब जैसे कुछ हेल्दी लोग हैं, ठीक है, अब वो बोलेंगे कि अब दूसरों को देख, उनको पता है कि हम कम नहीं हो सकते, बट वो क्या रीज़न देंगे कि हाँ अगर मैं चाहूँ तो मैं पतला हो सकता हूँ, पर उनको ये नहीं पता कि मैं ये मेहनत नहीं कर सकता हूँ। तो उधर क्या है, एक रैशनल रीज़न दे देते हैं खुद को ताकि वो डिसअपॉइंट नहीं हो और उनको कुछ एंग्जाइटी नहीं हो दूसरों को देख के। ठीक है, वो क्या हो गया, रैशनलाइजेशन। अब आ गया प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन क्या है, कि जो हमारी अनवांटेड फीलिंग है उसको हम क्या करेंगे, दूसरों के ऊपर डिस्प्लेस कर देंगे। मतलब कि अगर हम बोलते हैं कि मैं उसको हेट करता हूँ, तो इसका मतलब ये है कि मतलब मैं सोचता हूँ कि वो मुझे हेट करती है। अगर हमें पहले से कुछ हिंट है कि हाँ ये इंसान हमें हेट करता है, तो हम क्या बोल देंगे, प्रोजेक्शन में क्या हो जाएगा कि हम बोलेंगे I hate her really. Okay, इसको आप पूरा डीप इधर से पढ़ सकते हैं। खुद के जो मोटिव्स होते हैं दूसरों के ऊपर उसको शिफ्ट कर देना। अब आ गया डिस्प्लेसमेंट। ये क्या होते हैं, अपने जो मेंटल कन्फ्लिक्ट हैं इनको हम दूसरों के ऊपर डिस्प्लेस कर देते हैं। अब आ गया रिग्रेशन। रिग्रेशन क्या हो गया, ये क्या होता है कि इसमें हम क्या करते हैं, एक स्टेप अर्ली स्टेज में आ जाते हैं, जैसे कि रोना स्टार्ट हो जाते हैं या कस्में खाना स्टार्ट हो जाते हैं या लड़ाई करना स्टार्ट हो जाते हैं। ये सब किस किस में आ जाएगा, रिग्रेशन में आ जाएगा। अब नेक्स्ट नेक्स्ट आ गया रिएक्शन फॉर्मेशन। इसमें क्या करते हैं, हम अपनी विशेस को क्या करते हैं, रिप्रेस कर देते हैं और बिल्कुल अपोजिट, मतलब अपोजिट तरीके रिएक्ट करते हैं। जैसे कि आपके साथ कोई फाइट कर रहा है और आप बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहे हैं, बट आप ऐसे एक्ट करेंगे कि नहीं मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा और उसको स्माइल देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, रिएक्शन फॉर्मेशन। जैसा आपको फील हो रहा है उसके अपोजिट आप रिएक्शन देंगे। सब्लिमेशन आ गया, ये क्या हाईएस्ट defence mechanism है, जिसमें कि क्या करते हैं हम, हमारा जो भी गुस्सा या कुछ भी होता है हम उसको बिल्कुल सोशली जो वैल्यूएबल फॉर्म होता है उसमें शो करते हैं। जैसे कि एक इंसान बड़ा एग्रेसिव वगैरह है, तो अगर वो ऐसे अपना एग्रेशन शो करेगा सोसाइटी में तो उसको अच्छा नहीं माना जाएगा या उसको पनिशमेंट मिल सकती है। तो इस चीज़ को अपना एग्रेशन भी ताकि उसका बना रहे, और ये इस चीज़ को अगर वो एज ए बॉक्सर बन के शो करेगा तो क्या होगा कि कंट्री का भी नाम आगे जाएगा या उसकी स्टेट का नाम अच्छा जाएगा और उसका एग्रेशन भी उधर निकल जाएगा। तो जो भी हमारा हमारी प्रॉब्लम है उसको हम सोशली एक्सेप्टेबल तरीके से जब शो करेंगे तो वो क्या होगा, सब्लिमेशन। और ये हाईएस्ट लेवल है defence mechanism का। डिनायल क्या हो जाता है, डिनायल में हम क्या करते हैं कि हमारे पास अगर एविडेंस भी हो बट हम उस चीज़ को फिर भी नहीं मानेंगे, उस चीज़ को डिनायल कर देंगे।
और अगर एक पर्सन इन defence mechanism पे बड़ा ज़्यादा डिपेंड हो जाता है तो उसके लिए ये हार्मफुल है। उसकी वजह से ये अपनी रियल लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको नहीं सॉल्व कर सकता। बस सिर्फ एंग्जाइटी कम हो सकती है, पर रियलिटी में जो प्रॉब्लम है वो वैसी रहेगी। तो defence mechanism इंपॉर्टेंट भी हैं बट एक लिमिट तक। अगर आप बिल्कुल डिपेंड करोगे तो वो आपके लिए हार्मफुल है। तो इधर ही हमारा psychodynamic ख़त्म होता है। Thank you.